दोस्तों babu hardas ln की स्मृति दिवस के उपलक्ष्य में यहाँ पे पिक्चराइजेशन प्लस डॉक्यूमेंट्री पोस्टर्स लगे हुए हैं। सो चलिए देखते हैं और मैं बताता हूँ आपको babu hardas ln की इंफॉर्मेशन इस वीडियो में। जन्म एवं बचपन। दोस्तों 6 जनवरी 1904 babu hardas का जन्म महाराष्ट्र के नागपुर के पास मौदा स्थित सिंगोरी बोरी गांव में हुआ। उनके पिता का नाम लक्ष्मण नगरकर था। उन्हें babu hardas ln नाम से भी जाना जाता था। 1920 babu hardas की शादी सखुबाई से हुई। सखुबाई नागपुर स्थित कामठी के छावनी में रहने वाले बुधा जी की बेटी थी। और दोस्तों चलिए चलते हैं आगे और देखते हैं। किशोरावस्था से ही समाज चेतना का कार्य। 1921 बाबू जब 11वीं कक्षा में थे तब उनके पिता की मृत्यु हो गई। उसके बाद उन्होंने पढ़ाई छोड़कर पारिवारिक जिम्मेदारियां निभाई। बाबू ने महारट्ठा नाम के मराठी साप्ताहिक की शुरुआत की और संपादक का कार्यभार संभाला। कोऑपरेटिव के जरिए बीड़ी बनाने का कारखाना भी शुरू किया। कामठी में सस्ते अनाज और कपड़ों की दुकान की शुरुआत की। गरीबों की सुविधा के लिए नाइट स्कूल खोले। उसके बाद 1920 युवाओं के साथ मिलकर तरुण महार संघ की स्थापना की। महार समाज संगठन में सचिव पद का कार्यभार भी संभाला। इसके बाद दोस्तों हम लोग देख सकते हैं कि महात्मा गांधी का विरोध और लिखी किताब। 1923 में महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन का विरोध किया। उसके बाद गवर्नर जनरल बैरिस्टर डिक का बाबू ने कामठी में सत्कार किया। इसके बाद 1924 में औरतों की जागरूकता के लिए मंडई महात्म्य नाम की किताब भी लिखी। उसके बाद 1925 में नाइट स्कूलों में पढ़ाने के लिए शिक्षकों को ट्रेनिंग दी। बच्चों को खुद अंग्रेजी भी पढ़ाया करते थे। इसके बाद दोस्तों समाचार पत्र का प्रकाशन एवं राम मंदिर आंदोलन। 1927 में babu hardas ने किसान फागोजी बंसोड़ जी के साथ मिलकर रामटेकगढ़ मंदिर में अछूतों के प्रवेश के लिए आंदोलन छेड़ा। तो हम लोग दोस्तों रामटेक भी जाने वाले हैं और वो आंदोलन जहाँ पे हुआ था हम लोग, मैं आपको वो भी जगह दिखाऊंगा। उसी मंदिर के नीचे अम्बाला तालाब के पास अछूतों के लिए स्वतंत्र मंदिर बनवाया। इस कार्यक्रम में विशाल जनसभा का आयोजन भी किया गया था। इसके बाद 1928 में महारट्ठा मराठी साप्ताहिक का दोबारा प्रकाशन शुरू कर दिया गया था। इसके बाद वीर बालक नाटक के जरिए लोगों को जागरूक भी किया गया था। और दोस्तों आगे भी है, वीडियो में बने रहिए, वीडियो बहुत ज़्यादा एक्सक्लूसिव है।
से वे समाज की व्यथा वेदना चौपाल की गूंजी आवाज बने।
बाबा साहब ही अस्पृश्य के नेता। दोस्तों 7 सितंबर 1931 में babu hardas ने ही इस बात पर जोर दिया था कि डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ही अस्पृश्यों के नेता है, दूसरा कोई अछूतों का उद्धारक नहीं।
अब वे लोगों के लिए बाबू बन गए और महारठा के संपादक के रूप में वे बन गए बाबू हरदास एलन, यानी बाबू हरदास लक्ष्मण नगरकर।
जब दूसरी गोलमेज परिषद हुई तो babu hardas ने बाबा साहब के समर्थन में रैमसे मैकडोनल्ड को खत भेजे।
इस दौरान बाबू हरदास एलन ने महार समाज संगठन की स्थापना करवाई थी।
खत में उन्होंने लिखा कि बाबा साहब ही अस्पृश्यों के नेता है।
सामाजिक अन्याय अत्याचार के खिलाफ लड़ने वाले इस संगठन के एजेंडा पर सबसे ऊपर था अंधविश्वासों का खात्मा और शिक्षा।
इसके बाद बाबा साहब को अस्पृश्यों का प्रतिनिधि चुना गया।
नाइट स्कूल खोले और शुक्रवार जो गांधी साप्ताहिक बाजार का दिन होता है, इस दिन वे प्रति सप्ताह गीत और कविताओं के माध्यम से समाज प्रबोधन करने लगे।
कामठी में डिप्रेस क्लास का अधिवेशन। दोस्तों 7 व 8 मई 1932 ऑल इंडिया डिप्रेस क्लास के द्वितीय अधिवेशन का ना कामठी में आयोजन।
जो बच्चे इन नाइट स्कूलों में पढ़ते थे, उनकी शिक्षा की भूख मिटाने।
इस कार्यक्रम में स्वागताध्यक्ष के रूप में काम किया। दोस्तों हमने हमेशा बाबा साहब और महात्मा गांधी की ये तस्वीर देखी है, लेकिन इसके बगल में babu hardas ln भी खड़े हैं।
महिला सशक्तिकरण के महत्व पर बाबू हरदास एलन जानते थे।
ये तस्वीर हमने कभी देखी नहीं और देखी भी होगी तो हमने कभी इतना गौर नहीं किया था।
उन्होंने महिलाओं के शैक्षिक, सामाजिक और आर्थिक सुदृढ़ता के लिए एक महिला आश्रम की स्थापना की, जिसमें जीवन उपयोगी वस्तुओं के निर्माण का प्रशिक्षण दिया जाता था।
तो चलिए देखते हैं इस पर क्या है। पूना करार में योगदान। 24 सितंबर 1932 पूना करार के दौरान बाबा साहब के साथ येरवड़ा जेल में महात्मा गांधी से भेंट।
मढ़ई ग्रामीण जीवन का एक ऐसा सांस्कृतिक महोत्सव जहां सभी ग्रामीण शामिल होते हैं।
1933 अकोला में आयोजित दलित परिषद के अध्यक्ष बने। इसी दौरान उनके एकमेव बेटे का निधन।
लोगों में बड़ा उत्साह होता है मढ़ई में, लेकिन लोग तो लोग हैं, तरह तरह के लोग होते हैं।
बेटे के निधन की खबर सुनने के बावजूद परिषद पूरी की और अपने सामाजिक चेतना का परिचय दिया।
कई ऐसे भी होते हैं जो मेले में महिलाओं को परेशान करते हैं। उस वक्त जो महिलाएं मढ़ई मेले में आती थी तो कुछ मनचले कार्यक्रम में बैठी महिलाओं के पल्लू से पटाखे बांध देते थे और इससे महिलाएं भय और मारे लज्जा के पानी पानी हो जाती।
और इसके बाद दोस्तों जय भीम बल भीम का ये नारा babu hardas ln ने हमें दिया था। जय भीम की पहली बार घोषणा दोस्तों 6 जनवरी 1935 Samta sainik dal के नियमावली पत्रिका में जय भीम बल भीम की घोषणा करने वाले पहले व्यक्ति थे babu hardas ln।
babu hardas एक ऋषि के व्यक्तित्व और इसी स्थिति पर कड़ी टिप्पणी करते हुए उन्होंने पुस्तक लिखी मढ़ई महात्म्य, और महिलाओं को इस तरह के मढ़ई मेले में शामिल नहीं होने का निवेदन किया।
उसके बाद 13 अक्टूबर 1935 को येवला में डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की धर्मांतर घोषणा के बाद बाबा साहब को समर्थन। धर्मांतर के जरिए लोगों को जागरूक करने के लिए babu hardas ने बड़ी सभाओं का आयोजन भी किया था।
ये 1924 की और 1925 में।
दोस्तों अभी मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलता हूँ आपसे फिर किसी नई जगह पे किसी नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को नमो बुद्धाय, जय भीम।